काम ऐसा करो कि पहचान बन जाए, हर कदम ऐसा चलो कि निशान बन जाए। यह ज़िंदगी तो सब काट लेते हैं, ज़िंदगी ऐसे जियो कि मिसाल बन जाए। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 22 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. उससे पहले दोस्तों यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यदि इस वीडियो से आपको हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें अपने सभी दोस्तों के साथ जो भी आपको फ्रेंड्स एग्जाम की तैयारी करें, ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और दोस्तों एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण रहता है, इसलिए आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट से ज़रूर देखा करें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है ये डब्ल्यू वी रमन को, यानी कि ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। आपको बता दें कि भारत के पूर्व सलामी बल्लेबाज डब्ल्यू वी रमन को भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है। आपको बता दें कि उन्होंने 11 टेस्ट और 27 अंतर्राष्ट्रीय एकदिवसीय में भारत का प्रतिनिधित्व किया है और वह वर्तमान में बेंगलुरु में राष्ट्रीय क्रिकेट क्रिकेट अकादमी में बल्लेबाजी सलाहकार हैं। ठीक है, तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है डब्ल्यू वी रमन को। दोस्तों यहाँ पे बात हो रही भारतीय महिला क्रिकेट टीम की, तो आपको बता दें कि वर्तमान में कैप्टन कौन है? मिताली राज हैं वनडे की कैप्टन, जबकि टी ट्वेंटी की कैप्टन है हरमनप्रीत कौर। और दोस्तों इससे रिलेटेड महिला क्रिकेट टीम, महिला क्रिकेट से रिलेटेड दो तीन लेटेस्ट क्वेश्चन आपको और बता देता हूँ। अभी हाल ही में दोस्तों महिलाओं का जो विश्व कप टी ट्वेंटी क्रिकेट हुआ था, ये हुआ था वेस्ट इंडीज़ में और इसमें विजेता बनी थी ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, और किस ऑस्ट्रेलिया बनी थी ये, लगातार चौथी बार ये खिताब ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। ठीक है, तो महिलाओं का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो अठारह किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। कहाँ पे हुआ? वेस्ट इंडीज़ में हुआ है। इतने आप पॉइंट जरूर याद रखिएगा, आपके आगामी एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए तो फिर अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारत और चीन ने सांस्कृतिक जन आदान प्रदान की पहली बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दिल्ली में, यानी कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों भारत और चीन ने सांस्कृतिक एवं जन आदान प्रदान की प्रथम भारत चीन उच्च स्तरीय व्यवस्था की पहली बैठक आयोजित की गई। यह बैठक इक्कीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को दिल्ली में हुई थी। इस बैठक में दोस्तों जो अपनी विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जी और उनके जो चीनी समकक्ष हैं वांग यी ने भाग लिया। ठीक है, वांग यी ने भाग लिया है, याद रखिएगा। इस बैठक का लक्ष्य है द्विपक्षीय सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करना। ठीक है, तो भारत और चीन के ने सांस्कृतिक जन आदान प्रदान की पहली बैठक आयोजित की गई नई दिल्ली, दिल्ली में। चीन की बात हो रही, चीन जो दोस्तों दुनिया में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है और क्षेत्रफल की बात की जाए तो क्षेत्रफल में सबसे बड़ा देश है रूस। ठीक है, रूस। और चीन की कैपिटल क्या है? बीजिंग है। चीन का जो सबसे बड़ा शहर है और वित्तीय यहाँ की कैपिटल है शंघाई। चीन के प्रेसिडेंट कौन है? शी जिनपिंग है और पीएम है ले केकियांग।
ठीक है तो इतने आप पॉइंट याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दिल्ली। दोस्तों यदि आपको वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारा हौसला जरूर बढ़ाया करें, काफ़ी मेहनत लगती है। प्लीज़ एक लाइक तो बनता है इस वीडियो में, टारगेट लाइक से आज का सत्रह हज़ार, फटाफट इस टारगेट को पूरा करना है दोस्तों, आपका प्यार दिखना चाहिए। और वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें दोस्तों, हमारे आपके जितने भी एग्जाम होते हैं सभी की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। फिर हमारा तीसरा क्वेश्चन है, पर्यावरण और वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने कौन सी संरक्षण परियोजना शुरू की है? दोस्तों पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने एशियाई शेर संरक्षण परियोजना शुरू की है। ठीक है, इस परियोजना का उद्देश्य क्या है दोस्तों? एशियाई शेरों की दुनिया को आखिरी मुक्त आबादी और इनसे संबंधित पारिस्थितिकी तंत्र को रक्षा और संरक्षण करना। इस परियोजना को केंद्र प्रायोजित योजना वन्य जीव आवास विकास से वित्त पोषित किया जाएगा। ठीक है, तो वर्तमान में भारत के पर्यावरण वन और ये पर्यावरण मंत्री कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह। ठीक है, डॉक्टर हर्षवर्धन। तो याद रखिएगा, एशियाई शेर पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने कौन सी संरक्षण परियोजना शुरू की? एशियाई शेर संरक्षण परियोजना। पर्यावरण मंत्री कौन है वर्तमान में? डॉक्टर हर्षवर्धन। पर्यावरण मंत्रालय का गठन कब हुआ था, कब ये स्थापित हुआ था? उन्नीस सौ पचासी में। ठीक है, तो ये भी पॉइंट याद रखिएगा आप। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। किसने सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक बेस लाइन रिपोर्ट दो अठारह जारी की है? तो दोस्तों आपको बता दें कि इक्कीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को नीति आयोग द्वारा सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक बेस लाइन रिपोर्ट दो हज़ार अठारह जारी की गई, यानी कि इसका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, नीति आयोग। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक एकल मापनीय सूचकांक के माध्यम से केंद्र और राज्य केंद्र और राज्यों को केंद्र शासित प्रदेशों की प्रगति को मापने के लिए एक व्यापक सूचकांक है। आपको बताया दो हज़ार अठारह के लिए पहली बेसलाइन रिपोर्ट भारत में ग्लोबल ग्रीन ग्रोथ इंस्टीट्यूट और संयुक्त राष्ट्र के समर्थन के साथ तैयार की गई थी। और यहाँ पे बात हो रही नीति आयोग की, इसका फुल फॉर्म क्या होता है याद रखिएगा, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, national institution for transforming India. National institution for transforming India बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है रेलवे SSC एग्जाम में। नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? एक जनवरी 2015 में नीति आयोग की स्थापना हुई थी। नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री, यानी कि वर्तमान में नरेंद्र मोदी जी हैं, चेयरमैन। ठीक है, चेयरमैन की बात करें तो मोदी जी, भारत का प्राइम मिनिस्टर। और नीति आयोग के वाइस चेयरमैन यानी कि उपाध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार है। और सीईओ की बात करें तो वर्तमान में सीईओ अमिताभ कांत। यहाँ पे कंफ्यूजन कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग, कई बार क्वेश्चन पूछता है कि भारत नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगढ़िया थे, कि जबकि वर्तमान में कौन है? राजीव कुमार। ठीक है, वाइस चेयरमैन। तो ये आप पॉइंट जरूर याद रखिएगा, फुल फॉर्म नीति आयोग का national national institution for transforming India. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो? किसने सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक बेसलाइन रिपोर्ट दो हज़ार अठारह जारी की? नीति आयोग ने।
हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत चीन फ़िल्म महोत्सव में कौन सी भारतीय फ़िल्म प्रदर्शित की जाएगी? तो भारत चीन फ़िल्म महोत्सव में दंगल दंगल फ़िल्म प्रदर्शित की जाएगी, ठीक है, ऑप्शन बी। ठीक है, ये 22 से 24 दिसंबर तक ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय का भारत चीन फ़िल्म महोत्सव आयोजित किया जा रहा है। यह सांस्कृतिक एवं जन आदान प्रदान की प्रथम भारत चीन उच्च स्तरीय व्यवस्था के दौरान आयोजित किया जाएगा। और बता दें प्रदर्शित की जाने वाली भारतीय फ़िल्मों की सूची में दंगल है, जो कि हिंदी फ़िल्म है, और माछेर झोल, ये बंगाली फ़िल्म है, और वेंटिलेटर ये मराठी फ़िल्म भी शामिल है। ठीक है, ये और भी प्रदर्शित की जाएँगी। ठीक है, तो याद रखिएगा दंगल। इसके अलावा क्वेश्चन छठा देख लेते हैं। भारत सरकार ने कितने श्रमिकों को वर्ष 2017 के लिए प्रधानमंत्री श्रम पुरस्कार से सम्मानित करने का निर्णय लिया है? <coughs> सॉरी फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फोर्टी। ठीक है, आपको बता दें कि बीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को भारत सरकार ने चालीस श्रमिकों को वर्ष 2017 के प्रधानमंत्री श्रम पुरस्कारों से सम्मानित करने का निर्णय लिया है। ठीक है, वो केंद्रीय और राज्य सरकारों और निजी क्षेत्र की इकाइयों के विभागीय उपक्रमों और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में कार्यरत हैं। पुरस्कार उत्पादकता के क्षेत्र में उनके विशिष्ट प्रदर्शन की मान्यता में है। ठीक है, तो याद रखिएगा चालीस। ठीक है, भारत सरकार ने कितने श्रमिकों को 2017 के प्रधानमंत्री श्रम पुरस्कार से सम्मानित करने का निर्णय लिया? चालीस। क्वेश्चन सेवेंथ है, international training centre for operational oceanography complex का उद्घाटन कहाँ किया जाएगा? हैदराबाद में, ऑप्शन बी। ठीक है, ये किया जा चुका है 22 दिसंबर को हैदराबाद में international training centre for operational oceanography complex का उद्घाटन किया गया। इसे पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हैदराबाद, तो याद रखिएगा। क्वेश्चन एट्थ है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 20 दिसंबर 2018 से एम एच I S नामक स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है? तो दोस्तों आपको बता दें कि इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मेघालय। देखिए दोस्तों, मेघालय के जो सीएम है कॉनराड संगमा ने 20 दिसंबर को मेघालय स्वास्थ्य बीमा योजना, ठीक है, एम एच I S यानी मेघालय स्वास्थ्य बीमा योजना फोर्थ लॉन्च की है। आपको बता दें कि आयुष भारत योजना सरकार के साथ ही विलय हो गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा ये नई योजना एक फरवरी दो हज़ार उन्नीस से कार्यात्मक होगी। ठीक है, आपको बता दें दोस्तों कि इसमें जो है तेईस सौ से अधिक चिकित्सा और शल्य चिकित्सा पैकेज और प्रति परिवार को पाँच लाख रुपए तक की पेशकश करने के लिए आठ लाख से अधिक घरों को ये कवर करने का लक्ष्य रखना है, रखिए इसमें। ठीक है, तो याद रखिएगा मेघालय के सीएम कौन है वर्तमान में?
कोनराड संगमा। और गवर्नर है यहाँ पे तथागत राय। मेघालय कैपिटल क्या है? शिलोंग। मेघालय का मतलब होता है बादलों का घर, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। अभी हाल ही में मिजोरम में जो विधानसभा चुनाव हुए हैं, मिजोरम के नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? जोरमथंगा, ठीक है, जोरमथंगा बन गए हैं, याद रखिएगा। हाल ही में पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं, तो मैं आपको एक बार फटाफट बता देता हूँ। राजस्थान, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम और तेलंगाना, ठीक है, पांच राज्य याद रखिएगा इसका। हालांकि मैंने वीडियोस बना चुका हूँ पांच राज्यों विधानसभा, आप इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा तो उसमें जाके आप जरूर देख लें। महाराष्ट्र सरकार ने सतारा जिले में टेम्भू लिफ्ट योजना के लिए कितने करोड़ रुपए मंजूरी दी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चालीस सौ नवासी, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इस परियोजना, इस सिंचाई परियोजना से सतारा, सोलापुर, सांगली जिलों के सूखा अतिसंवेदनशील क्षेत्रों का लाभ मिलेगा, ठीक है। चलिए, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 20 दिसंबर 2018 को राज्य में आयुर्वेदिक हर्बल दवाओं को बढ़ाने के लिए एक हर्बल निगम स्थापना की घोषणा की है? यह हरियाणा ने, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? राज्य में आयुर्वेद और हर्बल दवाओं को बढ़ावा देना, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हरियाणा। किसे एक मार्च दो हज़ार उन्नीस से इन्फोसिस के मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया? नीलंजन राय को, ठीक है, ऑप्शन डी। देखिए दोस्तों, भारत की दूसरी सबसे बड़ी आईटी सेवा फर्म इन्फोसिस ने एक मार्च दो हज़ार उन्नीस से नीलंजन राय को अपने मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में नामित किया है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इन्फोसिस के वर्तमान सीईओ कौन है? सलिल पारेख हैं, चेयरमैन है नंदन नीलेकणी। और इसकी स्थापना कब हुई थी इन्फोसिस कंपनी की? भारत की दूसरी आईटी सेवा कंपनी है, उन्नीस सौ इक्यासी में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है बेंगलुरु में, ठीक है। तो किसे एक मार्च दो हज़ार उन्नीस से इन्फोसिस के मुख्य वित्तीय अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? नीलंजन राय को, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं फटाफट लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन पूछा था पेटा इंडिया की पर्सन ऑफ द ईयर किसे नामित किया गया? नामित किया गया सोनम कपूर का ऑप्शन भी करेक्ट था। अब देख ले दोस्तों आज का सवाल क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से कौन केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क यानी कि सीबीआईसी बोर्ड के अध्यक्ष रूप में कार्य करेंगे? यदि आपने कल की वीडियो देखी हुई तो आपको आंसर पता होगा। फटाफट कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है, जरूर लिखा करें, आपको चीज़ें कंठस्थ रहेंगी, याद रहेंगी। कल के वीडियो में देखा जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लें दोस्तों। डेली मॉर्निंग में पंद्रह मिनट का समय निकाल कर करंट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, आपके आगामी एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहती है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।